भारत के प्रधान मंद्री और जिनके नेटित्व में एंडिये साड़ी 300 सीटे विजे हासिल की है मानि प्रधान मंद्री विजिए प्रणुन के प्रणून बारतिय जनता पार्टी के यसस्वी परीश्रवी अत्यक्ष भाई अमित साजी भारतिय जनता पार्टी के सभी वरिश्ट साथी और प्यारे भाई और बहनों आज स्वयम मेग राजा भी इस विजयोत्सों में सरीख होने के लिए हमारे बीच है 2019 लोगसर्भा का जनादेश हम सब देश माच्वा के पास नए भारत के लिए जनादेश लेने के लिए गए थे आज हम देख रहे हैं देश की कोटी कोटी नागरिकों ने इस फकीर की जोली को भर दिया मैं भारत के एक सो त्रीज करोड नागरिकों का सर जुका करके नमन करता हूँ लोगतांत्रिक विश्व में दोहजार उन्नीस का यह जो मतदान का सिरफ आंकड़ा है यह अपने आप में लोगतांत्रिक विश्व के इतिहास की सबसे बड़ी घटना है पूरे विश्व की यह सबसे बड़ी घटना है देश आजाद हुआ इतने लोगसभा के चुनाव हुए लेकिन आजादी के बाद इतने चुनाव होने के बाद सबसे अधीक मतदान इस चुनाव में हुआ है और वो भी 40-42 दिगरी गर्मी के बीच में है यह अपने आप में भारत के मतदाताओं की जागरूपता लोग तंत्र के प्रती भारत की प्रतिबद्धता पूरे भिश्व को इस बात को रजिस्टर करना होगा पूरे भिश्व को भारत की लोग तंत्रिक शक्ती को पहचानना होगा इस अवसर पर मैं इस लोग तंत्र के उत्सों में लोग तंत्र के खातीर जिन जिन लोगों ने बलिदान दिया है जो लोग गायर हुए है उनके परिवार जनों के प्रती मेरी संबेदना प्रगट करता हूँ और लोग तंत्र के इत्यास में लोग तंत्र के लिए मरना ये मिशाल आने वाली पीजियों को प्रेरणा देती रहेगी मैं चुनाव आयोग को सुरक्षा बनो को इस लोग तंत्र की उत्सव की व्यवस्टा को समानने वाले हर किसी को उत्तम तरीके से लोग तंत्र में विश्वाद बढाने वाली रवस्ता देने के लिए बहुती उत्तम तरीके से चुनाव प्रक्रियाओं को संपन्न कराने के लिए रजाई पुरवक्त बहुत बहुत बढाई देता हूँ साथियों जब महाभारत का युद्ध हमाप तो हुआ तब स्रीकर्ष्ण से पूछा गया कि आप किसके पक्ष्मे थे मैं समझता हूँ उस समय महाभारत के काल में भगवान स्रीकर्ष्ण ने जो जवाब दिया था वो आज 21 सदी में 2019 के स्चुनाओं में हिंदुस्तान के 130 करोज नागरिकों ने जनता जनारदन ने स्रीकर्ष्ण के रुप में जवाब दिया है आज स्रीकर्ष्ण ने जवाब दिया था कि मैं किसी के पक्ष में नहीं था मैं तो थर्प हस्तिनापूर के लिए हस्तिनापूर के पक्ष में खड़ा था आज 130 करोज नागरिक स्रीकर्ष्ण के रुप में भारत के लिए खड़े थे भारत के लिए बत्तान किया था आरिसलिये देश के सामान्य नागरिक के भावना भारत के उजवल भविश्की गारंटी है इस चुनाव मैं पहले दिन से कह रहा था ये चुनाव कोई दल नहीं लड़ रहा है कोई उमीदवार नहीं लड़ रहा है कोई नेता नहीं लड़ रहा है ये चुनाव बेश की जनता लड़ रही है जिनके आग कान बंद थे उनके लिए मेरी बात समझना मुश्किन था लेकिन आज मेरी वो भावना को जनता जनारदन ने प्रगट कर दिया है और इसलिए अगर कोई विजय हुआ है तो हिंदुस्तान विजय हुआ है अगर कोई विजय हुआ है तो लोगतंत्र विजय हुआ है अगर कोई विजय हुआ है तो जनता जनारदन विजय हुई है और इसलिए हम सभी भारतिय जनता पारति के कायर करता हम सभी एंडिय के साथ ही नम्रता पुरवक इस विजय को जनता जनारदन के चर्णों में समर्पित करते हैं इस लोग सबा के चुनाओं में जो विजय हुए है उन सभी विजयताओं को मेर्ड़य पुरवक बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और सभी विजय किसी भी दल से जीत करके आये हो किसी भी पार्सो भूमी से आये हो लेकिन बेश के उजवल भविश्य के लिए प्रतिबत्ता के साथ कंदे से कंदा मिला करके भारत के उजवल भविश्य के लिए विजयी सभी जन्द सभी प्रतिनी थी आने वाले दिनों में बेश की सेवा करेंगे इस विश्वास के साथ मैं उन सब को शुब कामनाई देता चार राज्यों में भी चुनाओ थे उरिशा, आंद्र, सिक्किम, अरुणाचल उन विधान सभाओं में जो प्रतिनी थी चुन करके आए हैं उन उन राज्यों की जन्ता ने जिन सरकारों को चुना है उनको भी मैं बहुत-बहुत अभिनंदन करता हूँ और मैं उन से भी सरकारों को विश्वाद जलाता हूँ कि भारती जन्ता पार्ची भारत के समिधान को समर्पीत है भारत के भारत के समिधान प्रति समर्पीत है और फैडरलिजम पर समर्पीत है और इसलिए इन चीजों को विजय प्राप्त करने वाले लोगों को मैं विश्वाद दिलाता हूँ कि केंद्र सरकार उन राच्चों की विताथ यात्रा में पूरी तरह कंदे से कंदा मिला करके उनके साथ चलेगी जैसा हमारे अत्रिक्जी ने कहा कि भारती जन्ता पार्टी की करोड़ों कार करता उनके परिश्रम उनका पुर्शाथ इतना गर्व होता है कि जिस दल में हम है उस दल में ऐसे दिल्दार लोग है कोटी कोटी कार करता सिर्फ शिर्फ शिर्फ एकी भाव भारत माता की जै और कुछ नहीं कि भारती जन्ता पार्टी परिवार का प्रतेख साथी कोटी कोटी अभिनंदन का अधिकारिय है जिसने निस्वार का भाव से लोगतंत्र का जन्डा उचा रखते हुए देश के सामाने मानवी की आचा आकांचाओं की पुर्ती के लिए जी जान से लोगतंत्रिक तरीके से इस पूरे लोगसाई के उत्सव में सरीख हो करके उसकी आन बान शान बढ़ाने में यश्श्वी भूमी का निभाई है भारतिये जन्दा पार्टी की विशेष्टा है और विशेष्टा ये है कि हम कभी दो भी हो गए हम कभी दो भी हो गए लेकिन हम कभी अपने मार्ग से बिचलित नहीं ही आदर्शों को ओजल नहीं होने दिया न रुके न ठके न चुके कभी हम दो हो गए तो भी और आज दोबारा आगे दोशे दोबारा आने तक इस याक्रा में अनेक उतार चड़ाव आए है जो थे तब भी निराज नहीं हुए और तक हमारी नमरता चोड़ेंगे नमला विवेग चोड़ेंगे नमला आदर्शों को चोड़ेंगे नमले चांचाव को चोड़ेंगे कर दो कर दो कर दो कर दो साथियों अभी हमारे अध्यक जी चुनाव नतीजों की कुछ हाइलाइट बता रहे थे मैं स्वयम आज काफी व्यस्त था उसके कारान चुनाव नतीजों पर मेरा ध्यान नहीं था और इसलिए मुझे पूरी जानकारी भी नहीं है कि कहां क्या हुआ कैसे हुआ लेकिन अध्यक जी ने जो विस्तार के बताया मैं आज रात के बाद समय निकाल करके देखूंगा का दिन बर क्या क्या हुआ है लेकिन जो अध्यक जी ने बताया ये अपने आप में हिंदुस्तान के पॉलिटिकल पंडितों को उनकी सारी बिश्वी सदी की सोच को छोड़ना पड़ेगा 21 सदी है ये नया भारत है ये चुनाव का विजय कोई कहता है मोदी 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 ये मोदी का विजय नहीं है ये देश में इमानदारी के लिए तड़पते हुए नागरी की आशा अकांशाओं का विजय है 21 सदी के सपनों को लेकर के चल पड़े नौजवान का विजय है ये विजय आत्म सम्मान आत्म गवरों के साथ एक सोचा लई के लिए तड़पती हुई उस मा का विजय है ये विजय उस पिमार वेक्षी का है जो चार चार पांच पांच सान से पैसो के अभाओं में उपचार नहीं करवा पा रहा था जिसका आज उपचार हो पाया उसके आशिरवाद की विजय है ये विजय देश के उनकिसानों की हैं कि जो पसीना भाँ करके रास्त के पेट भरने के लिए अपने पेट को भी परिशान करते रहता है और खुद जहमबत उठाता रहता है ये उसकी विजय है ये उन चारीस करोड असंगधित बथ्टुरों की विजय है जिनको पहली बार लेट के लोगों ने विचार बहुत रखे होंगे लेकिन इस देश में एक ऐसी सरकार जिस पर लेट का लेबल तो नहीं है लेकिन 40 करोड लोगों के लिए असंगडित कामदारों के लिए पेंशन योजना लागो करके उनको सम्मान जीवन देने का काम की आए ये उनका ये उनका विजय है उन बेघर जिनकी गुजारते गुजारते आज पक के घर में रहने गए है उनका विजय है और जिनका 2022 तक पक का घर बनना अस्ताय है उनका विजय है ये विजय है उन मत्यम्बर के परिवार का है कि जो कानून नियमों का पानन करता रहा जो देश की भराई के लिए टैक्स देता रहा लेकिन न उसे कभी सम्मान मिला और नहीं कभी उसको भरोसा हुआ कि जो टैक्स देता है वो सचमुझ में देश के काम आता है क्या पात सान्दव से अनुभव किया कि जो दे रहा है वो सही जगा पे जा रहा है सही काम आ रहा है उस मद्यम्बर के मन को जो संतोस हुआ है वो संतोस इस जुनाव नतीजों में नजर आ रहा है इमान दारी को जो ताकत मिली है उस ताकत को इस चुनाव ने एक नई स्विक्रुती दी है और इस प्रकार से जो बडलाव आया है उस बडलाव ने ये परिवर्तन लाया है भाईयो बैनों हमारे देश में ये चुना वैसा हुआ वरना आपने देखा होगा तीस साल तक लगातार देश में पिशे सुख से वैसे ये ड्रामे भाईजी तो लंबे समय से चल देखी एक ऐसा प्रिंट आउट एक ऐसा प्रिंट आउट एक ऐसा टैग फैशन हो गई थी कुछ भी करो उसको लगा लो आपके दंगास दान करने जिना पुन्ने मिल जाता था उस टैग का नाम था और पुरी तरह नकली उस टैग का नाम था सेकुलरिजम और नारे लगते हैं सेकुलर एक हो जाओ सेकुलर एक हो जाओ आपने देखा होगा 2014 से 19 आते आते हैं उस भूरी जमात ने बोलना ही बन कर दिया इस चुनाओं में एक भी राजनीतिक दल सेकुलरिजम का इन नकाब पहन करके देश को गुम्रा करने की हिम्मत नहीं कर पाया है ये बेनकाब हो गए दूसरा हिंदुस्तान में कोई चुनाओं ऐसा नहीं गया जिसके केंद्र बिंदु में महंगाई न रही हो ये चुनाओं ऐसा है जहां महंगाई एक भी विरोधी दल ने आरोप नहीं लगाया ये चुनाओं ऐसा है कि जिसमें हिंदुस्तान के पिछले कोई भी चुनाओं उठा लिए सब चुनाओं प्रस्टाचार के मुद्दे से रंगे से रंगे गए थे प्रस्टाचार के मुद्दों पर चुनाओं लड़े गए थे प्रस्ताचार के मुद्धे पर जबाब देने पड़े थे ये पहला चुनाव था जिसमें इस देश का कोई राज़ितिक दल पांच साल के शासन पर प्रस्ताचार का एक आरोप नहीं लगा पाया चुनाव का एक मुद्धा नहीं भारत के लोक कंत्र में ये तीज चीजे कॉंस्टन रही हैं इस चुनाव में मिसिंग थी और इसलिए पॉलिटिकल पंडितों को समझ नहीं आ रहा था किस तराजित से चीजों को सोला जाए भायो बैणो इस चुनाव ने 21 सदी के मजबूत नीव हमारे सामाजिक सारवजनिक राज़ितिक जीवन के लिए निर्मित की है और मैं चाहूँगा कि जो देश का उजवल भविश्य चाहते हैं सरकार कौन बने किसकी बने कौन आए कौन जाए वो तो जनता करता ही करती रहेगी लेकिन भारत के उजवल भविश्य के लिए देश की एक्ता और अखंडिता के लिए अब भारत ने भारत की जनता ने इस चुनाओं में एक नया नेरेटिव देश के सामने रख दिया है सारे समाज सास्त्रियों को अपनी पुरानी सोच पर पुनर विचार करने के लिए देश के गरीब से गरीब ब्यक्ति ने मजबूर कर दिया है और वो क्या है अब इस देश में सिरफ दो जाती बचेगी दो जाती ही रहने वाली है और देश इन दो जाती पर ही केंद्रित होने वाला है यह जाती के नाम पर खेल खेने वालों लोगों को यह बहुत बड़ा प्रहार इस चुनाओं में हुआ है और दो जाती है कौन सी अब 21 सदी में भारत में एक जाती है गरीब भारत की एक जाती है गरीब और दूसरी जाती है देश को गरीबी से मुक्त कराने के लिए कुछने कुछ अपना योगदान देने वालों ही एक वो है जो गरीबी से बाहर आना चाहते है दूसरे वो है जो देश को गरीबी से मुक्त कराना चाहते है यह दो ही जाती है और इसलिए हमें 21 सदी में इन दोनों को ससक्त करना है जो गरीबी से बाहर जिसको लाना है उसको भी ससक्त करना है और गरीबी से बाहर लाने में जो बढ़ चर करके मदद कर रहा है उसको भी ताकतवर बनाना है ये दो शक्तियां इस देश पर गरीबी के कलंग को मिटा सकती है इस सपने को ले करके हमें चलना है दोस्तों ये चुनाओ इसलिए महत्वपून है कि इसी कालखंड में ये 2019 से 2014 ये पांक साल का कारकाज और इतना प्रचंड जनमत बतन मेंडे बहुत बड़ी घटा है विश्व को अचम्मित करने वाली घटा है पल भर याद कीजिए यही समय है जब मातमा गांदी के एक सो पचास वर्थ देश मनाएगा यही समय है जब 2022 में भारत की आजादी के पचास्तर साल मनाएगा गांदी एक सो पचास और भारत पचास्तर ये हमारे लिए इन पात साल को 1942 से 1947 के साथ हम प्रतिपल जोड करके देखें 1942 से 1947 देश का हर व्यक्ति जो भी करता था आजादी के लिए करता था स्कूल छोड़ देता था आजादी के लिए जेल जाता था आजादी के लिए खादी पहनता था आजादी के लिए जारू लगाता था आजादी के लिए बच्चों की पढ़ाई करवाता था आजाजी के लिए स्वदेशी का पारण करता था आजाजी के लिए 42 से 46 तक 45 एक जनांदोलन ने देश को आजाजी प्रजिस पाने में बहुत बड़ी मदद कुछ ये 1924, 2019 से 2024 ये कानखन देश की आजाजी के सिपाईयों का स्मरन करने का है और देश मासी भी ताय करें कि इन 5 साड़ का हम 130 करोड लोग उस समय तो जनसंख्या भी इतनी नहीं थी और बड़ी-बड़ी सल्तनत को पराच कर दिया था आज हम 130 करोड लोग है अगर हम संकल्प कर लें कि देश को सभी मुसीबतों से मुक्त करना है देश को एक समरुत राष्ट की तरफ ले जाना है एक विच्शित भारत बनाकर के सांथ ले ली है हमारे गरीब से गरीब की सामान ने आवश सकता है उसको पूर्ण करना है अगर 2019 से 2024 जो स्पिरीट आज़ादी का था वो स्पिरीट सम्रुत भारत के लिए बन जाए स्वतंत्र भारत का हो स्पिरीट सम्रुत भारत का स्पिरीट बन जाए तो 2024 के पहले देश को हम नहीं उद्जाए यो पर ले जाए जाए और इसलिए दोस्तों कि इस चुनाव को हमें नमरता से शुकारणा है हम सरकार तरकार तो भहुमत से बनती है और जन्ता ने बना भी दिये लेकिन लोग तंत्र के समस्कार लोग तंत्र का स्पिरीट भारत के सम्रुधान का स्पिरीट हमें इस बात के लिए जिम्मेवारी देता है कि सरकार भले भहुमत से बनती हो लेकिन बेश सर्वमत से चलता है और इसलिए मैं आज सारबजनी कुरुप से कहता हूँ चुनाव में क्या हुआ, कैसे हुआ, कौन बोला, क्या बोला मेरे लिए वो बात भी चुकी है हमें आगे देखना है हमें सब को साथ ले करके चलना है हमारे कोर विरोधी होंगे, उनको भी साथ लेके चलना है बेश हीद के लिए चलना है और इतना बड़ा प्रचंड बहुमत के बाद भी पूरी नम्रता के साथ चलना है लोग तंत्र की मर्यादाओं के बीच चलना है सम्मिदान, सम्मिदान यही हमारा सुप्रीम है उसी के चाया में, उसी के हर शब्द के भाव को पकरते विए हमें चलना है और उस काम में भारती जनता पार्टी का कोई कार करता भी हिंदुस्तान का हर कोई नागरिक भी उसी उमंग और उसा के साथ हमसे जुड़ेगा, यह मेरा विश्वास है भाईयो बेनो, देश ने हमें बहुत दिया है मैं आज इस पल देश्वासियों के सामने भी कुछ कहना चाहता हूँ मैं देश्वासियों को विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि आपने इस फ़कीर की जोली तो भर दी मैं पेर दीएश्वासियों को विश्वासियों के जोली तो भाईयों आपने इस फकीर की जोली भर्दी है बड़ी आशा अपेक्षा के साथ भरी ये मैं जानता हूँ आपकी आशा आकांशा आपके सपने आपके संकल पर बहुत कुछ इसके साथ जुड़ा हुआ है मैं इसकी भरी भाती इस गंबीरता को समझता हूँ लेकिन मैं देश को कहूँगा कि आपने 2014 में मुझे जादा जानते नहीं थे लेकिन आपने फरोसा किया 2019 में आपने मुझे जादा जानने के बाद उसमें और जादा ताकत गाई मैं इसके पीछे की भावना को भली भाती समझता हूँ मैं भली भाती समझता हूँ जैसे अमीद भाव कह रहे थे के बहुत वर्षों के बाद एक चुनी हुई सरकार दूसरी बार पूर्ण पहुमत से और पहले से अधिक ताकत के साथ जीत कर गये इसका मतलब देश की जनता का कितना भरोसा है और भरोसा जैसे बढ़ता है जिम्मेवारी और ज़्यादा बढ़ती है और इसलिए मैं देश मास्यों को कहना चाहूंगा कि आपने मिजे जो दाइत्व दिया है हमारे एंडिये के सब साथियों ने जो हमें समर्थन दिया है एंडिये के साथियों ने भी मिलकर के पूरी महनत की है तब जा करके मैं देश मास्यों से आज जरूर कहना चाहूंगा और इसे मेरा वादा मानिए मेरा संकल्प मानिए मेरा समर्पर मानिए मेरी प्रतिवतता मानिए लेकि मैं जरूर कहूंगा कि आपने फिर से जो मिझे काम दिया है आने वाले दिनों में भी मैं आने वाले दिनों में आने वाले दिनों में बद इरादे से बद नियत से कोई काम नहीं करूँगा काम करते करते गलती हो सकती है लेकिन बदिरादे से बदलियत से मैं कोई काम नहीं करूँगा दूसरा दूसरा देशवास्य आपने मुझे इतना बड़ा फरोसा इतनी बड़ी जिम्यवारी दी है तब मैं देशवास्यों को फिर से कहूँगा कि मैं मेरे लिए कुछ नहीं करूँगा और तीसरी बार मैं सार्व जनीक रूप से कहना काम हूँगा और तीसरी बार मेरे समय का पलपल मेरे शरीर का कन कन सिर्फ और जिर्फ देशवास्यों के लिए मेरे देशवास्यों के आप जब भी मेरा मुल्यांकन करें इन तीन तराजू पर जुरूर मुझे कस्ते रहना कभी कोई कमी रह जाए तो मुझे कोस्ते रहना लेकिन मैं देशवास्यों के भी स्वास्यों के भी स्वास्यों दिलाता हूँ कि मैं सार्वजनित रुप से जो बाते बताता हूँ उसको जीने के लिए भरपूर प्रयास करूँगा मैं आज हमारे राश्टी अद्श उनकी पुरी टीम राज्टी के पन्ना प्रमुग तक के लोग कुछ लोग पन्ना प्रमुग की बड़ी मजाग उड़ाते रहते लिए पन्ना प्रमुग की ताकत क्या होती है वह आई सुनाओं में पता चल गए पन्ना प्रमुग चे लेकर के रास्ट्रय प्रमुग तक इन लक्षावधी कायर करताओं को उनके परिशम को उनकी प्रतिवच्चता को एक बार रजए से बहुत-बहुत आविननन करताओं बहुत-बहुत भनिवाद करताओं भनिवाद मैंने साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बंदे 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 बंदे